बसपा के मंच पर चढ़कर उन्होंने कहा कि मैं आज से बसपा छोड़ रहा हूँ। इतनी हिम्मत कहाँ से आई? माननीय बहन जी से डर नहीं लगता था।
इसलिए कि ये मन के अंदर बहुत दिनों से कुंठा चल रही थी।
जी।
कुंठा इसलिए भी थी कि हम बहन जी के साथ दसियों साल ऐसा रहा जो आमने सामने और बहन जी के सीधे डायरेक्शन में भी काम कर रहे थे। पर उन दसियों साल में, इधर पीछे के दसियों साल में हमने कभी नहीं देखा कि बहन जी समाज की पीड़ा की बात करें, समाज की समस्याओं की बात करें।
तो बस बसपा को तो कहा जाता है कि मिशन मूवमेंट की पार्टी है, वो तो मिशन की बात करती है।
समाज ये तो हमारा भोला भाला समाज, हमारे जो छोटे कार्यकर्ता हैं, भोला भाला समाज जो दूर से बहन जी को देख रहा है, उनके करीब नहीं, उनकी बातें नहीं सुन रहा है, बस टीवी में देख लेता है, उनके ट्वीट पढ़ लेता है ऐसा।
जी।
लेकिन अंदर की बात यह है कि वो कभी भी समाज के दर्द पे बहन जी को बात करते नहीं देखा। तो जो मैंने भी बीएसपी एक झटके में छोड़ा।
नमस्कार साथियों, मैं हूं मनोज अंतानी और आप देख रहे हैं Samta Awaaz TV. कल राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन को कवर करने के लिए मैं गोरखपुर पहुंचा था और गोरखपुर पहुंचकर मुझे हमारे पुराने साथी, पुराने संघर्षों के साथी श्रवण कुमार निराला जी से मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। छात्र राजनीति से उनका जीवन शुरू हुआ, उसके साथ बसपा के लिए उन्होंने कई वर्ष काम किया और वर्तमान में अब वो अपना अंबेडकर जन मोर्चा नाम से राष्ट्रीय पार्टी वो चला रहे हैं। आइए बात करेंगे क्यों छात्र राजनीति से उन्होंने राजनीति शुरू की, बसपा से होते हुए सफ़र अंबेडकर जन मोर्चा तक कैसे पहुंचा। सर स्वागत है पहले तो आपका।
जय भीम आपको, धन्यवाद आपको।
निराला जी, छात्र राजनीति से लोग आते हैं हमारे समाज में, तो खैर बहुत कम ऐसे युवा हैं जो छात्र राजनीति से उभर कर आए हैं। वो कहीं ना कहीं पार्टी से जुड़ते हैं, उसके बाद सीधा विधायक, एमएलसी और पदाधिकारी बन जाते हैं। लेकिन आप छात्र राजनीति से जुड़े गोरखपुर से, वो भी उस समय जिस समय कहा जाता है कि दलितों का, बहुजनों का गोरखपुर के अंदर तो कहीं मान सम्मान तो छोड़िए, मतलब चप्पल भी उतार ली जाती थी वो रास्ते में चलते थे। तो क्या अनुभव है आपका?
देखिए, जब हम लोग विद्यार्थी थे, छात्र थे, तो उस समय जो समाज की स्थिति थी वो बहुत डरावना स्थिति थी।
जी।
और हम लोगों ने देखा है कि गोरखपुर विश्वविद्यालय में पढ़ते हुए यहाँ पे ठाकुर लाबी, ब्राह्मण लाबी और गुंडागर्दी भी बहुत चरम पे थी। हमारे समाज के जब छात्र आते थे तो विश्वविद्यालय के गेट पर उनको रोक करके बहुत अपमानित किया जाता था। तो उस ये जो घटनाएं होती थी कहीं ना कहीं हम लोगों को उद्वेलित करती थी कि नहीं, इसको नहीं होने देना, रोकना है इसे।
जी।
तो ऐसे में रोकने के लिए कुछ जुनूनी साथियों का टीम हम लोगों ने बनाया और हम लोग इसके खिलाफ भी काम करने लगे।
तो उस समय जब दलितों के साथ इस तरह की बर्बरता होती थी, मार पिटाई भी होती होगी यूनिवर्सिटी के अंदर, जैसा कि आपने बताया चप्पल उतार दी जाती थी, उनकी उनके साथ मारपीट होती थी, तो आपको डर नहीं लगता था?
जी जी जी।
ये जुनून आपके अंदर कहाँ से आया?
डर इसलिए नहीं लगता था कि हम लोग धीरे-धीरे समाज के बीच में अपनी पैठ भी मजबूत कर चुके थे और फिर कहीं ना कहीं ये भी तो लग रहा था कि हमारा समाज अपमानित हो रहा है तो हम भी तो अपमानित हो रहे हैं, गाली हमारा समाज नहीं सुन रहा, हम भी सुन रहे हैं।
जी। जी।
तो <clears throat> डर के नाते बहुत सारे लोग बोल नहीं रहे थे। किसी को तो आगे आना ही था, किसी को तो मरने के लिए तैयार होना ही था, क्योंकि दुश्मन सामने खड़ा था।
जी।
तो ऐसा नहीं कि हम ही को डर लगता है, उसको भी डर लगता है, लेकिन डराने वाला कोई आदमी चाहिए था जो उनको ललकारे। हमने ललकारा और ये हम इस मामले में कामयाब हुए कि जिस विश्वविद्यालय में हमारे लोगों को चप्पल पहन के आने नहीं दिया जाता था, उस विश्वविद्यालय में हम छात्र संघ के प्रेसिडेंट के उम्मीदवार भी बने और चुनाव हम दो दो बार लड़े, एक बार जेल चले गए।
जी।
लेकिन इतना ज़रूर है, अगर हारे भी तो सौ वोट का अंतर, डेढ़ सौ वोट का अंतर, मामूली इतना से अंतर रहा, लेकिन फिर भी हमने वो एक ज़बरदस्ती मसला रहता था।
हारे या हरा दिए गए षड्यंत्र के तहत?
उस समय उनके गुंडागर्दी भी चरम पे रहती थी, बहुत सारे, चूँकि वो बैलेट बॉक्स पे वोट पड़ता था, तमाम लूटपाट फाड़ देते थे, तमाम इस तरह से घटनाएँ करते थे।
जी। जी।
वैसे तो अखबारों का ये वो आता, समीक्षा आता था, जो मेन स्ट्रीम की मीडिया की समीक्षा होती थी, वो यही कहते थे कि ठाकुर और ब्राह्मण की लाबिंग में दलित एक नया रास्ता बनाएगा, श्रवण कुमार निराला विश्वविद्यालय के अध्यक्ष हो जाएंगे, ऐसा उस समय की पत्रकारिता भी मानती थी।
जी।
तो वो हराने का ही मामला था।
तो बसपा की राजनीति कैसे शुरू हुई?
बसपा की राजनीति स्वाभाविक सी बात है कि जब हम लोग छात्र राजनीति में थे तो उस समय बहुजन समाज पार्टी सामने आ चुकी थी और मान्यवर कांशीराम साहब देश के अंदर नायक के रूप में उभर चुके थे और बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का जो अंश है, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की पूरी विचार की पूरा जीवन मान्यवर कांशीराम साहब के रूप में समाज देख रहा था।
जी।
हम लोग भी पढ़ लिख रहे थे तो परिवार में भी हम लोगों के घर घराने के लोग भी बीएसपी का झंडा साइकिल में कैसे चोरी से लेके लोग निकलते थे, रैलियों में जाते थे, तो परिवार से भी प्रेरणा थी।
जी।
तो वहाँ से निकल तो मिशन, बाबा साहब के मिशन की तरफ हम लोग मुड़े तो मान्यवर साहब सामने थे, बीएसपी सामने थी। तो स्वाभाविक सी बात है कि जब वहाँ से निकले विद्यार्थी जीवन से, और विद्यार्थी जीवन में भी पार्टी के लिए उस समय बीएसपी के लिए हम लोग झंडा लगाना, बैनर लगाना, कुर्सी लगाना, लेई बनाकर रात रात भर सीढ़ी कंधों पे ढोना और गलियों में पोस्टर चस्पा करना, वो सब काम हम लोग करते थे।
जी।
अमूमन छात्र राजनीति में एक बड़ी पहचान होते हुए भी पार्टी के लिए एज ए कार्यकर्ता करना अपना कर्तव्य समझते थे, क्योंकि बीएसपी मतलब मान्यवर साहब का मिशन, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का मिशन समझते थे हम लोग, इसलिए बहुजन समाज पार्टी के लिए उस समय काम करने लगे जो आज नहीं दिखता है।
साथियों, अक्सर बसपा से निकले हुए कद्दावर, जो बसपा से निकले हुए जो कद्दावर नेता हैं, उनका आरोप है कि माननीय बहन जी उनको निकाल देती हैं या माननीय बहन जी ने उनको निकाला है, उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। बसपा के इतिहास में ये पहली बार ऐसा हुआ था, एक इकलौते व्यक्ति श्रवण कुमार निराला हमारे साथ जो बैठे हैं, बसपा के मंच पर चढ़कर उन्होंने कहा कि मैं आज से बसपा छोड़ रहा हूँ। इतनी हिम्मत कहाँ से आई? माननीय बहन जी से डर नहीं लगता था?
इसलिए कि ये मन के अंदर बहुत दिनों से कुंठा चल रही थी।
जी।
कुंठा इसलिए भी थी कि हम बहन जी के साथ दसियों साल ऐसा रहा जो आमने सामने और बहन जी के सीधे डायरेक्शन में भी काम कर रहे थे।
पर उन दसियों साल में, इधर पीछे के दसियों साल में हमने कभी नहीं देखा कि बहन जी समाज की पीड़ा की बात करें, समाज की समस्याओं की बात करें।
तो बस बसपा को तो कहा जाता है कि मिशन मूवमेंट की पार्टी है, वो तो मिशन की बात करती है।
समाज ये तो हमारा भोला भाला समाज, हमारे जो छोटे कार्यकर्ता हैं, भोला भाला समाज जो दूर से बहन जी को देख रहा है, उनके करीब नहीं, उनकी बातें नहीं सुन रहा है, बस टीवी में देख लेता है, उनके ट्वीट पढ़ लेता है ऐसा।
जी।
लेकिन अंदर की बात यह है कि वो कभी भी समाज के दर्द पे बहन जी को बात करते नहीं देखा। तो जो मैंने भी बीएसपी एक झटके में छोड़ा, तो ये एक टाइम का वो टिकट का लड़ाई नहीं है, वो टिकट का कोई मसला नहीं है, क्योंकि हमारे जैसा कार्यकर्ता तो टिकट को बहुत पीछे छोड़ता है, हम लोग समर्पित हो चुके थे।
जी।
लेकिन वो हमने देखा कि जहां बहन जी को समाज के दर्द पे बात करते हुए सुनना चाहते थे, समाज की पीड़ा, समाज की समस्याओं पे बात करते हुए सुनना चाहते थे, वो सुना नहीं। इसलिए वो मन के अंदर एक कसक हो रहा था कि हम तो आए थे मिशन का काम करने, अब हम यहाँ एजेंट बन रहे हैं, यहाँ हम दलाल बन रहे हैं, जो बहन जी रोज़ टारगेट देती है कि आपको इस ज़िले से इतना करना है, इस ज़िले से ये करना है, उस कैंडिडेट से ये करना है। तो ये करते करते मन में कुंठा आ गई थी।
तो आप तो सीधा सीधा जो जिन लोगों को बसपा से निकाला गया है उनकी ही भाषा बोल रहे हैं। आप कह रहे हैं कि बसपा तो एजेंटगिरी का काम करती है।
हम उनकी भाषा का मसला नहीं है, जो लोग आम लोगों का दर्द है, कोई बात अगर निकल के आई है सामने तो हंड्रेड परसेंट गलत नहीं हो सकती है, दस परसेंट गलत हो सकता है।
जी। नहीं, वो वो उस सवाल उस सवाल को हम भी समय समय पर उठाते रहे हैं कि जब कहीं समाज में एट्रोसिटी होती है तो बसपा का झंडा कभी हमको दिखाई नहीं देता है।
जी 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 जी। क्यों? कहीं भी समाज में आप देखिए, जैसे समाज आज जो दलित बस्ती को ले लीजिए, खास करके जो खांटी, जो चमार जो एक तरह से लड़ते हैं बीएसपी के लिए, और बीच के दिनों में क्या हुआ था कि चमारों की बस्ती की तरफ दूसरी पार्टियों के लोग जाते ही नहीं थे चुनाव के दौरान, लेकिन आज उस दलित बस्ती के बीच में जाइए और टिकट लेके बीएसपी का जाइए, तो सबसे पहले वही चमार जो बीएसपी के लिए जान देता था, मान बहन जी के लिए जान देता था, आज वो सबसे पहला सवाल करता है कि काहे बाबू टिकटवा मिलल है, कितना लगल है।
जी। जी। हम्म।
पहला सवाल जो है, जो गांव देहात का आदमी भोजपुरी में बात कर रहा है, कहता भैया कितना लगल है, कितना ले लिए बहन जी।
जी। हम्म।
तो अब वो कार्यकर्ता जो पहले का कार्यकर्ता समर्पित था, अब वो जो कैंडिडेट भी आ रहा है, मनवर साहब ने कहा था कि भाई पहले वोट डालना तब जाके खाना खाना, तो वो समर्पित होकर कार्यकर्ता करता था ना, लेकिन वो कैंडिडेट को नहीं ढूंढता था।
जी।
लेकिन आज कार्यकर्ता क्या कहता है, टिकट लेवे गईला तो इतना दियला और यहाँ खर्च नहीं करबा, तो बिना लिए अब नीचे का कार्यकर्ता भी उठ नहीं रहा है, क्योंकि वो जान रहा है कि आप दे के आए हो।
हम्म। जी।
और आप इतिहास भी देख लीजिए, आप बेबाकी से समीक्षा करिए कि बीएसपी के पिछले जो जितने कैंडिडेट चुनाव लड़े बीएसपी के टिकट पर, मैं डंके की चोट पे करता हूँ, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ कि जितने भी कैंडिडेट बीएसपी से चुनाव लड़े हैं, पंचानवे परसेंट ऐसे लोग हैं, मजबूरी में पाँच परसेंट की बात छोड़ दीजिएगा, कि जो बीएसपी का एक दिन का भी कार्यकर्ता नहीं रहा, एक दिन का भी वो झंडा नहीं उठाया है, वो ऐसे लोग पंचानवे परसेंट लोग बीएसपी का टिकट पाए हैं।
जी। हम्म।
क्यों? उनकी मेरिट क्या है? क्योंकि वो बड़ा अमाउंट बीएसपी में ले जाके जमा करते हैं। इसलिए कार्यकर्ताओं का जो लगाव था, इमोशन था, उनके साथ नहीं, क्योंकि वो कार्यकर्ता भी समझ रहा है कि आदमी जीतेगा तब भी नहीं मेरे बीच में रहेगा और हारेगा तब भी नहीं मेरे बीच में रहेगा, वो समाज के किसी के भी दुख दर्द में नहीं जाएगा, इसलिए कार्यकर्ता का उसके साथ भी लगाव नहीं है।
जी। तब भी नहीं।
जो कैंडिडेट पीछे जीत भी गए बीएसपी का और दलित कार्यकर्ता उनके यहाँ समस्या लेके गया, तो वो का वो आदमी क्या क्या डायलॉग दिया है वो दलित आदमी को कि तुम हमको वोट दियो, तुम तो मायावती को वोट दियो, और सुनो तुम्हारा दाम मैं मायावती को दे के आ गया हूँ।
हम्म।
बहुत बेबाकी से कहता है, भले कोई उस पर पर्दा डाले, कोई न बोले ये बात, बहन जी को भी शायद न बात पता हो, लेकिन यही डायलॉग तो वो बोलता है।
जी।
तो अब तो आम आदमी, अब तो आम कार्यकर्ता किस बात पे पर्दा डालना, अब तो सब लोग बोलते हैं बात को। तो ये जो समस्याओं को छोड़ा बहन जी ने, मुद्दों को छोड़ दिया। आज सवाल देखिए, शिक्षा हम देते हैं ना कि बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि शिक्षा शेरनी का दूध है, हम सब लोग बोलते हैं।
जी।
और और दूध वही ना, दूध जहां से मिलना था वो रास्ते ही बीजेपी सरकार बंद कर रही है, और वो बीजेपी सरकार के समर्थन में हर घड़ी बहन जी खड़ी नजर आ रही हैं।
दूध मिल दूध मिल कहाँ रहा है? जी।
राष्ट्रपति के सवाल पे अभी आपने देखा कि मतलब आप न कुछ करती, चुप रहती तब भी बात समझ में आता, लेकिन आप सीधे चली चली जा रही हैं।
बिल्कुल। ट्वीट करके कह रही हैं। हम्म।
और आज शिक्षा लगातार महंगा किया जा रहा है, और हम जहां हमें कल स्कॉलरशिप मिलती थी, वजीफा मिलता था, हमारे लोगों को जीरो फीस की एडमिशन की सुविधाएं मिलती थी, आज वो ख़त्म है।
जी।
आज हमारे बच्चे जहां उनको पाँच लाख, दस लाख, पचास हज़ार फीस लग रही है, रिक्शा चलाने वाला आदमी है, चाहे दिहाड़ी पर मजदूर करने वाला आदमी है, जहां हम लोग जीरो फीस पे एडमिशन पे हम लोग पढ़ लिए, आज जो दिहाड़ी पे काम करने वाला मजदूर अपने बच्चे को ग्रेजुएशन की पढ़ाई नहीं करा पा रहा। हम ही लोग विश्वविद्यालय में पढ़ने आए तो भाई साहब बाईस रुपया में पढ़े हैं। अगर उसी टाइम अगर बाईस हज़ार लग गया होता तो बाप दादा के पास पैसा ना होता, कॉलेज में एडमिशन नहीं होता, शिक्षा नहीं होती, चेतना नहीं होती, आपसे बात नहीं करते, और शिक्षा नहीं होता तो हम लोग कहीं जाके दिल्ली में दिहाड़ी मजदूर होते, कोरोना काल आता, रास्ते में आते मर जाते, कीड़े मकोड़ों की तरह कोई जान नहीं पाता।
जी।
तो ये जी, इस जीवन की तरफ जाने के लिए बीजेपी ने मजबूर कर दिया। और बीएसपी को, बहन जी को समाज ने वहां तक किया था कि बहन जी आज बोलती तो उस पर देश सुनता, दुनिया सुनती, बहन जी ने नहीं बोला।
बिल्कुल।
और संविधान के मसले पे हर दिन बीजेपी दोहन कर रही, बीजेपी संविधान की हत्या कर रही, खुलेआम कर रही है।
जी।
तो आज बहन जी नहीं, वो समाज को यही उम्मीद थी कि बहन जी बोलेंगी, तो बहन जी नहीं बोल रही, तो इसलिए ये कष्ट है। और समाज के लोग भी अब इस बात को समझ रहे हैं। बहुत सारे हमें अधिकार आज तक नहीं मिले, जमीन के सवाल पर हम लोग लड़ रहे हैं। आज आज़ादी के पचहत्तर साल बीत गए, तेलंगाना की सरकार तीन तीन एकड़ जमीन दलित पिछड़े जो भूमिहीन लोग हैं उनको दे रही है।
जी जी।
उत्तर प्रदेश में हमारी सरकार भी रही है और वो
नहीं, आप लोगों ने तो दी है, लेकिन आधे लोगों को मिली, आधे लोगों को मिली नहीं है।
दिया क्या है? आप मान्यवर साहब का भाषण सुनिए, मान्यवर कांशीराम साहब का भाषण सुनिए।
कब्जा दूसरों का है।
मान्यवर साहब ने जब यहाँ यूपी में सरकार बना लिए तो ऑन रिकॉर्ड में बात बोल रहा हूँ, महाराष्ट्र में जाके भाषण करते हैं, कहते हैं कि सुनो हमने कुछ पट्टे दिए हैं यूपी के अंदर, हर मुंहपट्टों से हमारे समाज का सम्मान नहीं बढ़ेगा।
हम्म।
हमारे समाज को तीन तीन एकड़ ज़मीन मिलना चाहिए, मान्यवर साहब कहते हैं। उसके पहले बाबा साहब आगरा के भाषण में कहते हैं कि जब तक ज़मीन के मालिक हमारे लोग नहीं बनेंगे तब तक इनका सम्मान स्वाभिमान नहीं बच पाएगा। ज़मीन का महत्व मान्यवर साहब समझाते हुए नारा देते हैं कि जो ज़मीन सरकारी है वो ज़मीन हमारी है। इसका मतलब ये नहीं कि वो पाँच डिसमिल दो डिसमिल पट्टे की बात कर रहे हैं, वो कंप्लीट कृषि योग्य एकड़ में सम्मानजनक ज़मीन की बात करते हैं। वो तो एक शुरुआत किया था उन्होंने। हाँ, बहुत सारे लोगों जगहों पे कब्जा नहीं मिल पाया। आज भी बगल का जिला है, आरपीएन सिंह यहाँ का बीजेपी का बड़ा नेता है, पहले कांग्रेस का था, अभी वो स्टेट है। यहाँ पे डेढ़ सौ लोगों का इंतखाब मेरे अभी ऑफिस में है कि एक किसी को एक बीघा, किसी को दो बीघे का पट्टा मिला है और तीस साल पहले इक्यानवे में मिला है और आज तक उनको कब्जा नहीं हो, सारी ज़मीनों पे कब्जा आरपीएन सिंह का है जो बीजेपी का नेता है।
जी। कब्जा नहीं।
तो हमारी सरकार भी तो रही है, हमें भी तो खोजना था, ऐसे लोगों को जेल में डालना था, लेकिन हमने नहीं डाला है। तो कहीं ना कहीं तो ये हमारा फेलवर रहा है, इसीलिए हमारा समाज कमज़ोर बन गया और हम भी उसी नीति पे काम करने लगे कि जित, जितना ये गरीब बने रहेंगे उतना हमारा जयकार करेंगे, उतना नारा लगाएंगे।
तो चलिए, ये तो ये तो आपका रोष था जो कई वर्षों से दबा हुआ है और क्योंकि एक कार्यकर्ता जब ज़मीनी स्तर पर काम करता है और वो सामने सिद्ध होता हुआ ना दिखाई दे तो रोष स्वाभाविक है। अब आप मुझे बताएँ एजेएम का क्या आप एजेंडा लेकर चल रहे हैं?
अंबेडकर जन मोर्चा पिछले तीन सालों से लगभग हम लोग लगातार संघर्ष में हैं और जनहित के मुद्दों पर हैं, समाज के मुद्दों पे, चाहे छात्रवृत्ति का सवाल हो, शिक्षा का सवाल हो, उसको बचाने के लिए हम लड़े हैं और मुख्यमंत्री को मजबूर किए हैं पूरे प्रदेश में करोड़ों रुपए का जो शुल्क प्रतिपूर्ति है सब जारी करने के लिए। अभी हम जो स्थानीय जो मुद्दे हैं, जो तमाम लोगों के साथ उत्पीड़न की घटनाएं होती हैं, हमारे लोग मारे पीटे जाते हैं, उन सभी बेसिक मुद्दों पे हम लड़ रहे हैं।
जी।
जो योजनाएं जनता तक नहीं पहुंचते, हम उन योजनाओं को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जागरूक करने की कोशिश कर रहे हैं। और ज़मीन का मुद्दा अब हमारा मुख्य मुद्दा है। अब हम ज़मीन के मुद्दे पे लड़ना चाहते हैं। ज़मीन के मुद्दे पे हमने पिछले सत्रह दिसंबर को गोरखपुर में रैली किया था और एक लाख से ज़्यादा लोग जुटे थे और उसका परिणाम ये हुआ कि सरकार डरी और सरकार हिली। उसका परिणाम ये हुआ कि मेरा घर सत्रह दिसंबर को हमने रैली किया और छब्बीस दिसंबर को उत्तर प्रदेश की सरकार ने मेरा पूरा घर सील करा दिया।
हम्म।
पाँच सौ पुलिसकर्मियों को अचानक बुलडोजर नहीं लगाया, पूरा पूरा घर सील कर दिया।
बुलडोजर बुलडोजर तो नहीं लगाया?
पाँच सौ पुलिसकर्मी अचानक मेरे घर पहुंचते हैं छब्बीस दिसंबर को और मेरा घर यह कह के सील किया जाता है कि निराला जी आप बताइए, आप रैली करते हैं, रैली के लिए आपके पास पैसा कहाँ से आया, सरकार की कुछ लाइबिलिटी आप वो जमा नहीं क्यों नहीं किया?
हम्म।
तो हमने पूछा भाई लाइबिलिटी आपकी क्या है हमें बताओ। तो नहीं नहीं ये बाद में बताया जाएगा, पहले आपका घर सील किया जाएगा। तो फिर हमारा घर अचानक, उनका प्लान था कि हम अटैक करेंगे, फिर वो हमारे ऊपर मुकदमे करेंगे, जेल करेंगे।
हम्म।
बहरहाल और भी जद्दोजहद हुआ, हमने कहा ठीक है आप घर सील करो, हमारा घर ले नहीं पाओगे। फिर हम छब्बीस को हमारा घर सील होता है, दो जनवरी को हाई कोर्ट खुलता है, मैं दो उस बीच में कोर्ट बंद था, मैं हाई कोर्ट जाता हूँ, फिर हाई कोर्ट के जज ने मेरा घर रिलीज़ किया, फिर मैं आके दस दिन के बाद अपने घर में फिर दाखिल होता हूँ। तो मेरा घर सील किया और उसके बाद हमको डराने में नहीं कामयाब हुए तो हमारे जो संगठन के जो मुख्य पदाधिकारी उनके घर पे भी लगातार उन्होंने पुलिस का छापा मरवाया। सीमा गौतम के घर बारह बजे रात को सैकड़ों पुलिसकर्मी जाके छापा मारते हैं और कहते हैं आपको घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा। तो पुलिसिया उत्पीड़न भी खूब किया गया है, लेकिन हम बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की औलादें हैं, हम डरते नहीं, हम लड़ेंगे।
गोरखपुर में हैं आप और बाबा की सरकार है और खुलकर बाबा के खिलाफ आप बोलते हैं तो घर क्यों नहीं सील करेंगे वो आपका?
जी। बाबा के खिलाफ का ही सवाल नहीं है, ये हमारे अधिकार का सवाल है।
जी।
हम किसी का मकान गिराना नहीं चाहते हैं। हमारी जो बरसों से झोपड़ी आबाद नहीं हुई है, हम अपनी झोपड़ी को आबाद करना चाहते हैं। अगर हमने अपना अधिकार मांग लिया और किसी को नागवार लगता है तो लग जाए, कोई कितना भी बड़ा ताकतवर होगा, पर हम अपने समाज की बात ज़रूर करेंगे। और अंबेडकर जन मोर्चा पूर्वी उत्तर प्रदेश की एक ताकत है और हम लड़ रहे हैं। और देखिए सर, मैं आपको बताऊँ कि अंबेडकर जन मोर्चा का जो कार्य क्षेत्र है वो पूर्वांचल है और पूर्वांचल के जो आसपास के मंडल है, गोरखपुर मंडल, बस्ती मंडल, आजमगढ़ मंडल, अभी हम इन मंडलों में काम कर रहे हैं।
जी।
और इस मंडल पे पूरा काम करने के बाद हम प्रदेश के और छोर पे भी देखेंगे, बाकी देश में। वैसे अंबेडकर जन मोर्चा देश के दस स्टेटों में हमारी संगठन भी खड़ा हो चुका है और उत्तर प्रदेश के अंदर हम पचपन जिलों में एकदम मजबूत हमारा संगठन खड़ा हो चुका है।
दो हज़ार दो हज़ार चौबीस में चुनाव है, आने वाले हैं, क्या तैयारियां हैं पार्टी की आपकी?
2024 का चुनाव हम लड़ेंगे। विधानसभा का चुनाव 2022 भी हम लड़े थे। हमने अपने अंबेडकर जन मोर्चा के संगठन की तरफ से चार लोगों को प्रत्याशी भी बनाया था। अभी हम पिछला मेयर का इलेक्शन गोरखपुर में सीमा गौतम जी को हम लड़ाए थे।
जी।
और लोकसभा की जो हमारी तैयारी है, 2024 का लोकसभा बांसगांव लोकसभा है हमारी, मैं खुद बांसगांव लोकसभा से कैंडिडेट रहूँगा। बाकी अन्य जो लोकसभा क्षेत्र हैं हम लोग उस पर एनालिसिस कर रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं, उन सीटों पर भी हम कैंडिडेट उतारेंगे। हम चुनावी मैदान में खुल के रहेंगे और हम जवाब भी बनेंगे।
तो साथियों, आप थे श्रवण कुमार निराला और बड़ी बेबाकी से इन्होंने सभी सवालों के जवाब दिए हैं। खासकर बसपा से जो संबंधित सवाल हैं, मुझे लगता है कि आप सभी लोग उसके ऊपर फोकस ज़रूर करेंगे। और क्या राय आपकी बनती है, क्या आपका विचार है उस पूरे मामले पर, जैसा कि आरोप लगे हैं, पूर्व के कद्दावर नेता आरोप लगाते रहे हैं और आज श्रवण कुमार निराला जी ने भी खुलकर आरोप लगाए हैं कि जितने भी साल वो बहन जी के साथ रहे, माननीय बहन जी ने एक बार भी समाज की आवाज़ उठाने की बात नहीं की। सिर्फ ये कहा कि वहाँ से कितने आए हैं, कहाँ से कितने लाने हैं, वहाँ से क्यों इतने नहीं पहुँचे हैं। ये खुलकर आरोप लगाए हैं क्योंकि वो स्वयं बहन जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कई वर्ष उन्होंने बसपा में काम किया है। तो अंदर का आदमी ही अंदर की बात जानता है। आपको क्या कहना है इस पूरे साक्षात्कार के बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा।